नमस्कार, आप सभी को स्वागत है मेरे YouTube channel Jitu Rashoi में। तो आज का वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं ले रखी हूँ हाफ के जी केला, कच्चा केला है। तो देखिए यहाँ पे अभी धोई नहीं है, मैं धोऊंगी मैं बाद में। तो इसे साइड से इस तरीके से कट कर लेना है। सारे केले को इसी टाइप से कट कर लेना है और छील लेना है। ऊपर का जो इसका परत होता है ना, छिलका होता है, वो निकाल लेना है। ये नाइफ से भी हो जाएगा या फिर बैठी से, अगर यदि आप गांव से बिलोंग करते हैं तो बैठी तो रखते ही होंगे, तो बैठी से भी ये बहुत आसानी से निकल जाता है, या फिर ऐसे छीलने वाला से भी ये आसानी से ये पील हो जाता है। तो इसी तरीके से बाकी को भी पील कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे कितने अच्छे से ये छील करके हो गया है रेडी मेरा केला। तो देखिए यहाँ पे कितने अच्छे से मैं धो करके भी साफ़ कर रखी हूँ इसे, क्लीन एकदम। तो इसे इस तरीके से कट कर लेना है। ज़्यादा मोटा भी नहीं कट करना है और ज़्यादा पतला भी नहीं कट करना है, एकदम मीडियम में ही इसी साइज़ में रखना है। तो सारे केले को इसी तरीके से कट कर लेना है। और ये रेसिपी ना बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है, बहुत टेस्टी बनता है, मुझे तो बहुत पसंद है। आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा आप लोग को कैसा लगता है। और तो देखिए यहाँ पे कट करके हो गया है रेडी। देखिए कितने अच्छे साइज़ में ये कटा है ना। तो यहाँ पे लेना है ग्राइंडर जार, और ग्राइंडर जार में अगर यदि आप मसाला डाल करके कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो लहसुन, हरी मिर्च, अदरक और जीरा, काली मिर्च और साबुत धनिया डालना है। इतने सारे मसाले एकदम ग्राइंड कर लेना है अच्छे से, थोड़ी सी पानी डाल करके और कर लेना है ग्राइंड। तो देखिए यहाँ पे हो गया है ग्राइंड। अब लेना है कढ़ाई और फ्लेम ऑन कर देना है। तो गर्म हो चुका है कढ़ाई, इसमें डालना है ऑयल। कुकिंग ऑयल आप कोई भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे सरसों ऑयल यूज कर रही हूँ। हाफ टी स्पून जीरा डालना है। ऑयल गर्म हो चुका था तो जीरा, तेज़पत्ता दो तीन डाल देना है और कटा हुआ प्याज। अगर यदि आप प्याज को ऐसे छोटे-छोटे बारीक से काट करके आप भूनते हैं ना, ये सब्ज़ी बहुत ही अमेजिंग बनता है, बहुत ही टेस्टी यमी बनता है। आप ज़रूर इस तरीके से ट्राई कीजिएगा। और इसे लाइटली ब्राउन होने तक भून लेना है। तो देखिए यहाँ पे भून गया है मेरा प्याज, तो केला को डाल देना है और चला करके इसे आराम से चला देना है।
और यहाँ पे कर देना है इसे कवर। तीन से चार मिनट के लिए इसे कवर कर देना है। तो देखिए यहाँ पे तीन से चार मिनट हो चुका है। तो थोड़ा थोड़ा मेरा ये केला भुन गया है। तो स्वाद अनुसार नमक डालना है और इसे भी चला देना है, मिक्स कर देना है। तो मिक्स करके और फिर से इसे तीन से चार मिनट के लिए कवर कर देना है। तो देखिए यहाँ पे तीन से चार मिनट फिर से हो गया है। तो इसे अच्छे से चला लेंगे और केला तो मेरा भून कर हो गया है रेडी। तो अब इसमें डालना है टमाटर। टमाटर भी डाल करके और अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे कवर कर देना है दो मिनट के लिए, ताकि टमाटर जो है ना अच्छे से सॉफ्ट हो सकेगा और भून जाएगा साथ में केला भी। तो इसे मिक्स कर लेना है और कवर कर देना है दो से तीन मिनट और। तो देखिए यहाँ पे पूरे अच्छे से मेरा टमाटर पक चुका है। तो अब डालेंगे जो ग्राइंड किया हुआ मसाला है वो, हल्दी पाउडर और थोड़ी सी पानी डाल करके और इसे अच्छे से जो ग्राइंडर जार है उसे धो करके थोड़ी सी पानी और डाल देना है इसमें और अच्छे से चला लेना है। यहाँ पे डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी सी पानी और चला करके अच्छे से और कर लेना है इसे कवर। तीन से चार मिनट तक इसे कवर कर देंगे मीडियम फ्लेम पे। तो देखिए कितने अच्छे से सब्ज़ी भून करके हो गया है मेरा रेडी और केला भी पूरा अच्छे से पक चुका है। आप देखकर समझ ही रहे होंगे कि कितना अच्छा से केला पक गया है। देखिए मैं बताती हूँ, देखिए कितने अच्छे से ये छिलनी में आ जा रहा है ना, तो समझ लीजिए कि ये पक गया है, भून करके हो गया है रेडी। तो अब यहाँ पे डालना है पानी, क्योंकि थोड़ा सा ग्रेवी करने के लिए थोड़ी सी तो पानी डालनी ही पड़ेगी। तो थोड़ी सी ही पानी डालना है अपने अकॉर्डिंग, मैं ज़्यादा ग्रेवी नहीं बना रही हूँ। तो इसे चला देना है पानी डाल करके अच्छे से और इसे कर देना है कवर। तीन से चार मिनट के लिए इसे कवर कर देना है। तो देखिए कितने अच्छे से बॉयल हो रहा है ना। तो फ्लेम को करेंगे ऑफ और इसे चला करके मैं दिखाती हूँ कि ये ग्रेवी बन करके हो गया है रेडी। तो दूसरे बर्तन में इसे निकाल लेना है। तो देखिए यहाँ पे निकाल करके मैं रेडी कर रखी हूँ। मेरा सब्जी बन करके हो गया है तैयार केला का। आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और थोड़ी सी धनिया पत्ता ऊपर से डाल देना है ताकि टेस्ट इसका बहुत ही अच्छा आता है। और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, आप Kelakasabji किस तरीके से बनाते हैं। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू.